Class ninth science chapter seven. इस चैप्टर के अंदर अपन ने प्लांट और एनिमल के क्लासिफिकेशन जो वर्गीकरण है उसके बारे में पढ़ा। और अब पौधों का जो वर्गीकरण करते हैं तो उसमें जिम्नोस्पर्म, जिम्नो यानी बीज के आधार पर उनका वर्गीकरण किया जाता है, पौधों की संरचना के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है, क्लासिफिकेशन। अब जिम्नो अब नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म जो होता है, this term is made from two Greek words, gymno means naked and sperm means seed. The plant of the group bear naked seed and are usually perennial, evergreen and woody. Examples are Pinus and Deodara. ये जो नीचे ये डायग्राम देख रहे हो, पाइनस और साइकस, ये जिम्नोस्पर्म इसके उदाहरण है। और इस ये जो जिम्नोस्पर्म है, ये दो ग्रीक शब्दों जिम्नो और स्पर्म से मिलकर बना है। जिम्नो का अर्थ है नग्न और स्पर्मा का अर्थ होता है सीड यानी बीज। अर्थात ये बीज इनको नग्न बीजी पौधे भी कहा जाता है, यानी कि नेक्ड सीड भी इनको कहते हैं। और ये पौधे जो होते हैं ये एवरग्रीन, ये पेरिनियल यानी बहुवर्षीय, एवरग्रीन यानी कि सदाबहार और वुडी यानी काष्ठीय होते हैं, जैसे पाइनस और ये साइकस। उसके बाद आता है आपका एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म जो होता है वो इसके उदाहरण है, जैसे कि ये मोनोकॉट्स, ये अभी this word is made from two Greek words, angio means covered and sperm means seed. The seed develop inside an organ which is modified to become a fruit. These are also called flowering plant. कि जो ये एंजियोस्पर्म है ये दो ग्रीक शब्दों जैसे एंजियो और स्पर्मा से मिलकर बना है। एंजियो का अर्थ होता है ढका हुआ और स्पर्मा का मतलब होता है बीज यानी सीड। अर्थात जो इन पौधों के जो बीज होते हैं वो फलों के अंदर ढके होते हैं। इनके बीजों का विकास एम्ब्रियो के अंदर यानी कि भ्रूण के अंदर होता है। और पौधों के जो बीज है वो फलों के अंदर ढके रहते हैं और बीजों का विकास ओवरी यानी अंडाशय के अंदर होता है और इसीलिए उनको फ्लावरिंग प्लांट यानी कि पुष्पीय पादप कहा जाता है। Plants embryo seed have structure called cytocotyledons. Cytocotyledons are called seed leaves because in many instances they embryo and become green when the seed germinates. The cyclones uh, represent a bite of pre-designed plant in the seed. The angiosperm are divided into two groups of basis of the number of cyclones present in the seed. Plant with seed having a single cytocotyledon uh, are called monocotyledons and monocots. Plants with seed having two cytocotyledons uh, are called dicots. कि अभी जैसे बताया था कि इन जो पौधों के जो बीज है वो फलों के अंदर ढके रहते हैं और इन बीजों, इनमें जो भोजन का जो संचय होता है वो बीज पत्रों बीज पत्रों यानी साइटोलिडेंस में होता है और या फिर उनके भ्रूणपोष में, एम्ब्रियो में होता है। तो बीज पत्रों की संख्या के आधार पर यानी साइटोक्लोडेंट्स की जो संख्या होती है नंबर के आधार पर एंजियोस्पर्म को दो भागों में डिवाइड किया जाता है। एक तो होता है आपका कि जिनके एक बीज पत्र वाले पौधे यानी कि जिनका एक साइटोक्लोडेंट्स होता है उनको एक बीजपत्री कहते हैं और मोनोक्लोडेंट्स कहलाते हैं वो। और जिनके दो बीज पत्र होते हैं, जिनका एक होता है मोनोकोट कहलाते हैं और जिनके दो बीज पत्र होते हैं उनको कहते हैं मोनोसाइटोलेंट्स यानी कि द्विबीजपत्री कहलाते हैं। तो मोनोकोट और डाइकोट। तो मोनोकोट यानी कि एक बीजपत्री और डाइकोट यानी कि द्विबीजपत्री कहलाते हैं। तो तुमने देखा होगा कि जैसे कोई भी सीड है, जैसे चने वगैरह हैं या फिर पीस है, मटर है, इनके अपन जैसे इनको अंदर से वो करके देखेंगे तो उसमें टू साइटोलैंड्स पाए जाते हैं, यानी कि किसी में दो दो बीज पत्र होंगे तो वो डाइकॉट और जिसमें सिंगल रहेंगे वो मोनोकोट कहलाते हैं, यानी कि एक बीजपत्री कहलाते हैं। जैसे कि जो वीट है, गेहूँ का जो गेहूँ है वो सब, वो क्या है, मोनोकोट है, एक बीजपत्री कहलाते हैं।
उसके बाद आता है आपका एनिमेलिया। एनिमेलिया के बारे में पढ़ेंगे। उसके पहले ये चार्ट देखते हैं कि जो ये चार्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स, कि अभी तक अपन ने पादप का वर्गीकरण कैसे किया था। जो प्लांट्स होते हैं वो जिनमें do not have definite plant body, differentiated plant body Thallophyta, have different plant body Bryophyta, और उसके बाद आता है आपका विद वेस्कुलर टिश्यू जिसमें होते हैं, वेस्कुलर बंडल जिसमें होते हैं, वो जो डू नॉट प्रोड्यूस सीड, जो बीज पैदा नहीं करते वो टेरिडोफाइटा, और प्रोड्यूस सीड यानी फेरोनोगैम्स कहलाते हैं। बियर नेक्ड सीड वाले जिम्नोस्पर्म, और बियर सीड यानी कि जिन जो जैसे कि अभी बताया था कि फलों के अंदर जो बीज होते हैं वो एंजियोस्पर्म। अब जिनमें have seed with two cytocotyledons, cytocotyledons जो होते हैं यानी दो बीज पत्र होते हैं वो डाइकोट्स कहलाते हैं, और have seed with one cytocotyledons liden जो जिनके एक बीज पत्र होते हैं वो मोनोकोट कहलाते हैं। डाइकोट के जो एग्जाम्पल बताया था पीज है, और मोनोकोट का बताया था आपको वीट है। तो इस तरीके से ये प्लांट का जो है क्लासिफिकेशन है वो किया जाता है। उसके बाद आता है आपका Animalia. Animalia, these are organism which are eukaryotic, multicellular and heterotrophic. Their cell do not have cell wall. Most animal are mobile. They are further classified based on the extent and type of the body design differentiation found. कि जो एनिमेलिया होता है इस वर्ग के अंदर, इस ग्रुप के अंदर आपकी यूकैरियोटिक, मल्टी सेलुलर यानी बहुकोशीय और हेट्रोट्रॉपिक यानी कि विषमपोषी जीवों को रखा गया है। इनमें सेल वॉल नहीं होती है, कोशिका भित्ति इनमें नहीं पाई जाती है। लेकिन ये जो जंतु होते हैं ये मोस्ट एनिमल क्या है, चलायमान रहते हैं मतलब। और इनकी जो शारीरिक रचना है वो विभेदीकरण के आधार पर उनको आगे वर-, वर्गीकरण किया गया है। जैसे सबसे पहला नंबर पे आता है आपका पोरीफेरा।
The word Porifera means organism with the holes. They are non non motile animals attached to some solid support. There are holes or pores all over the body. These lead of canal system the help of the circulating water throughout the body to bring in food and oxygen. These animals are covered with a hard outside layer of skeleton. The body design involved very minimal differentiation and division into tissue. They are commonly called as sponges. They are mainly found in marine habitats. Some example of are shown. कि जो पॉरीफेरा होते हैं, पॉरीफेरा का मतलब होता है छिद्रयुक्त जीवधारी। जैसे स्पंज होता है कि नहीं अपना, उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं और ये इस तरीके से कि ये पॉरीफेरा के जो जीव होते हैं इस तरीके से दिखाई देते हैं। तो ये अचल जीव हैं। ये किसी जो बेसमेंट पर चिपके रहते हैं और इनका पूरा शरीर में क्या है, अनेक हॉल्स यानी कि छिद्र पाए जाते हैं, पोरस पाए जाते हैं, हॉल या पोरस पाए जाते हैं। और ये छिद्र जो होते हैं वो शरीर में उपस्थित जो इनकी नाल कैनल नाल प्रणाली जो होती है उससे जुड़े रहते हैं और जिसके माध्यम से क्या होता है, ये अपने जो वाटर है, ऑक्सीजन है या अन्य जो फूड है, भोजन पदार्थ है, वो पदार्थों का संचरण होता है इसमें। इनका शरीर जो है होता है वो hard outer layer of skeleton, कठोर आवरण होता है और बाह्य कंकाल से ढका रहता है। इनके जो शारीरिक संरचना है वो अत्यंत सिंपल होती है, सरल सरल होती है और इनमें जो टिश्यूज़ है उनका डिवीज़न यानी कि विभाजन नहीं होता है और ये सामान्यतः स्पंज के नाम से इनको जाना जाता है। जैसे कि साइकॉन है, यूप्लेक्टेला है, स्पंजिला है, ये इसके उदाहरण हैं। यूकेप्लेक्टा, साइकॉन और स्पंजिला, ये इस तरीके से ये छिद्रयुक्त दिखाई देते हैं।
उसके बाद आता है आपका Coelenterata. Coelenterata, these are animal living water and show more body design differentiation. There are is a cavity in the body. The body is made of two layers of cell. कि जो सिलेंट्रेटा के जो जंतु है वो जलीय जंतु है, इनके जो शारीरिक संरचना में जो टिश्यू इस तरह का होता है और make up cell of the outside the body and other marks of the inner lining of body. Some of these, these species live in colonies, corals, while other on a solitary like sponge hydrilla, jellyfish and sea anemones are common example. तो इस ग्रुप के अंदर हाइड्रा, सी एनिमोन इस तरीके से दिखाई देता है, जैसे कि डायग्राम में दिखाया है। अब ये जो सिलेंट्रेटा के जो जंतु होते हैं वो जलीय जंतु हैं और शरीर दो प्रकार के जो लेयर है उसका बना होता है। एक तो आंतरिक और बाह्य परत जिसको बोलते हैं, इनर और आउटर। और इसमें इनकी कुछ जातियां कॉलोनी बना के रहती हैं, समूह में रहती है जैसे कोरल, और कुछ सिंगल रहती है जैसे कि हाइड्रा। और जैसे कि हाइड्रा है, समुद्री एनीमन है, जेलीफिश है, ये इस वर्ग में आते हैं और इस तरीके से ये दिखाई देते हैं। Platyhelminthes, the body animal in the group of group is far more complexity designed than is it two other groups we have considered so far. The body is bilaterally symmetrical, meaning that the left and right halves of the body have the same design. There are three layers of cells for which differentiated tissue can be made, uh, which is why such animals are called uh, triploblastic. This allow outside and inside body lining in as well as some organ to be made. There, there is thus some degree of tissue formation.
However, there is no true internal body cavity of coelom in which well developed organs can be accommodated. Uh, The body is flattened dorsoventrally, meaning for top and bottom, which is why these animals are called flatworm. They are either free living is parasitics. Some example are free living animal like planaria और paras, parasitic animal like liver fluke. अब ये जो आपको प्लेटी एलमंथीज प्लेटी एलमंथीज में जो पूर्ण जो वर्णित वर्गों की अपेक्षा इस वर्ग के जितने भी जंतु होते हैं उनमें कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है, यानी कि वो उनमें जटिलता आ जाती है। और इनका शरीर जो होती है, बॉडी है, वो बायलेटरली यानी कि द्विपार्श्व समित होता है और लेफ्ट और यानी कि दाएँ और बाएँ भाग की जो संरचना होती है, इसका जो शरीर होता है वो त्रिकोरक होता है। टाइपोब्लास्ट जिसको बोलते हैं, टाइपोप्लास्टिंग जिस यानी कि त्रिकोरक होता है, अर्थात ऊतक विभेदन तीन कोशी के स्तरों से बना होता है। शरीर में बाह्य तथा आंतरिक दोनों प्रकार के जो स्तर होते हैं वो पाए जाते हैं और कुछ अंग भी बनते हैं, कुछ ऑर्गन्स भी इसमें बनते हैं और वास्तविक देहगुहा का अभाव होता है। शरीर जो होता है वो पृष्ठधारी यानी कि चपटा होता है, जिसलिए इसको चपटे यानी कि फ्लैट वर्म भी कहा जाता है, चपटे कृमि भी कहा जाता है। जैसे प्लेनेरिया, स्वच्छंद जंतु, लीवर फ्लूक जैसे कि पैरासाइट है, लीवर फ्लूक है, ये परजीवी जिसको कहते हैं, ये इनके उदाहरण हैं। तो planaria, liver fluke, planaria, liver fluke और टेपवर्म, ये चपटा कृमि उनको कहते हैं, इसलिए। उसके बाद आता है आपका Nematoda. Nematoda, the nematode body is also bilaterally symmetrically and trio, triploblastic. However, the body is cylindrical rather than a flattened. There are tissue but not real organ. Allow a sort of by cavity of uh, Pseudocoelom a present. These are very similar is parasite worm causing disease such as a worm causing elephantiasis or worm in the intestine, roundworm and pinworms some example of कि जो नीमेटोडा होते हैं उनको भी क्या कहते हैं, त्रि ट्राइप्लोब्लास्टिक यानी कि त्रिकोरक जंतु कहलाते हैं। इनका शरीर होता है बायलेटरली द्विपार्श्विक सममित होता है और शरीर जो इसका इनका चपटा ना होकर सिलेंड्रिकल होता है यानी कि बेलनाकार होता है। और इसलिए इनकी जो गुहा देह गुहा के कारण इनको सिलोम कहते हैं, पिसिडियो सिलोम कहते हैं, यानी कि कूट सिलोम भी इनको कहा जाता है। इनमें टिश्यूज पाए जाते हैं, ऊतक पाए जाते हैं। और ये जो इनकी जो शारीरिक संरचना होती है त्रिकोरक होती है। ये अधिकांश क्या होते हैं, परजीवी होते हैं। और जैसे कि परजीवी के तौर पर ये दूसरे जंतुओं में क्या करते हैं, बीमारियां, डिजीज यानी कि बीमारियां उत्पन्न करते हैं। जैसे अपने पेट में जैसे छोटे छोटे कीड़े हो जाते हैं छोटे बच्चों को, तो इस तरीके से ये दूसरे दूसरे जंतुओं में क्या करते हैं, रोग उत्पन्न करते हैं। जैसे कि ये गोलकृमि जो होते हैं, वर्म होते हैं, इंटेस्टाइन राउंड वर्म यानी गोलकृमि और पिन वर्म्स जो होते हैं, इस तरीके से ये जो पिन कृमि जो है वो ये क्या करते हैं, निमेटोडा के अंदर आते हैं। तो ये आपको ये एस्केरिस है और ये वाउचेरिया है, ये निमेटोडा में के अंतर्गत आते हैं। एनेलिडा, एनेलिडा जो होते हैं, annelid animal are two bilaterally symmetrical and triploblastic, but is addition they have a true body cavity. These allows to organ to be packaged in the body structure. There are thus extensive organ differentiation, and the differentiation occur in the symmetrical fashion with the segments linked up one after the other from head to tail. These examples are found to variety of habitat, fresh water, marine water, and well as well as land, earthworm and leech are familiar example.
अब ये जो एनालिडा है, एनालिडा के अंदर इनका जो जंतु होते हैं, ये एनालिडा के अंदर आपको नीरीज, अर्थवर्म और ये लीच जिसको जोक बोलते हैं वो आ जाते हैं। अर्थवर्म यानी केंचुआ जो कि बरसात के दिनों में हमने को ये रेंगते हुए दिखाई देते हैं। तो जो एनालिड के जो जंतु होते हैं वो उनका जो शरीर है वो द्विपार्श्व समित है, यानी कि बायलेटरिकली होता है, सिमेट्रिकली होता है और ट्रायोब्लास्टिक यानी कि जो त्रिकोरिक होते हैं ये। और ये इनमें वास्तविक अंग जैसे शारीरिक संरचना में निहित रहते हैं और इन अंगों में जो ऑर्गन्स हैं उनमें क्या है, विभिन्नता पाई जाती है। और इनका जो शरीर है वो सिर से पूंछ तक यानी कि हेड से लेके टेल तक एक के बाद एक खंडित रूप में होता है। जैसे कि ये हेड से लेके टेल तक ये इनका शरीर खंडों में यानी कि विभाजित रहता है। सेगमेंट्स रहते हैं, सेगमेंट लाइन लाइन जो रहती हैं वो इस तरीके से दिखाई देती हैं। और जलीय एनिलिड जो होते हैं, जो पानी के अंदर पाए जाते हैं, वो फ्रेश वाटर या मैराइन वाटर दोनों में हो, हो सकते हैं। और जैसे कि ये जो अर्थवर्म है, केंचुआ है, नीरीज है और ये लीच यानी कि जोंक, ये सब एनालिडा के मेंबर हैं, सदस्य हैं। और इस तरीके से ये इनका शरीर क्या होता है, जो खंडों में बटा हुआ होता है। उसके बाद आता है आपको आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रो आर्थ्रोपोडा जो होता है वो सबसे इस संघ के अंदर, ये सबसे बड़ा संघ कहलाता है आर्थ्रोपोडा। और इस संघ में ये जंतु जगत का सबसे बड़ा लार्जेस्ट ग्रुप है, सबसे बड़ा संघ है। This is probably the largest group of animal. These animal are bilaterally symmetrical and segmented. These there is an open circulatory system and so the blood does not flow the well defined blood vessel. <coughs> The coelomic cavity is blood filled. They have jointed legs. Arthropods means jointed legs. Some uh, familiar example of prawn, butterfly, housefly, spider और uh, इसके इसके पॉइंट्स और क्रेब। तो आर्थ्रोपोडा के अंदर ये जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कहलाता है और ये द्विपार्श्व समित होता है। इसका शरीर भी क्या है, खंडों में विभाजित हो जाता है और इसमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। अतः अतः जो ब्लड होता है वो वाहिकाओं वेसल में नहीं बहता है, देह गुहा जो होती है वो रक्त से भरी रहती है और इनसे जुड़े हुए जो इनके लेग्स है, पैर पाए जाते हैं। जैसे कि <clears throat> ये जो उदाहरण है आपको प्रॉन यानी झींगा, उसके बाद आता है ये आपको प्लेमिनस, स्पाइडर, कॉकरोच, सेंटीपीड यानी कि कनखजूरा, हाउस फ्लाई और बटरफ्लाई। बटरफ्लाई यानी कि तितली जो होती है। इन ये जो इनके जो वो जुड़े पैर पाए जाते हैं, ये आर्थ्रोपोडा के ग्रुप के ये सदस्य होते हैं। उसके बाद आता है आपका Mollusca. In the animal of the group there is bilateral symmetry, the coelomic cavity is reduced, there are little segmentation. They have a open circulatory system and kidney like organ to excretion. There is a, a foot that is used to moving around. Example of snail and uh, mussels. कि जो अब ये जो मोलस्का है, मोलस्का के अंदर जितने भी शंख टाइप के जो जीव होते हैं वो आते हैं। तो इस प्रकार के जो जंतु होते हैं वो द्विपार्श्व समित मिति पाई जाती है इनमें, देहगुहा कम होती है और इनका शरीर भी क्या है, खंडों में बटा रहता है। और इन जंतुओं में जो कवच पाया जाता है, किडनी लाइक यानी कि ये गुर्दे जैसी संरचना इसमें पाई जाती है और सेवनीय उत्सर्जन के लिए गुर्दे जैसी इसमें संरचना पाई जाती है और कठोर आवरण रहता है उनका। तो जैसे कि काइटन है, ऑक्टोपस है, पीलिया है, ओनियो है, ये जो सीप है, घोंघा है, ये सब क्या है, मोलस्का के जंतु कहलाते हैं। उसके बाद आता है आपका इकाइनोमेटा। इकाइनोमेटा में आपका आ जाता है इकाई इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा में in Greek echinus means heading and the derm means skin. Thus these are spiny skinned organism. These are exclusively free living marine animal. They are triploblastic and have a coelomic cavity. They also have a particular water driven tube system and they used to moving around have hard calcium carbonate structure. They used to skeleton. Example of starfish and urchins. कि जो इसमें अब इकाइनोडर्मेटा में जो जंतु होते हैं उनको क्या कहते हैं? इकाइनस का मतलब होता है जावक और डर्म, डर्मा का मतलब होता है त्वचा। इन जंतुओं में की जो त्वचा है, स्किन में जो है वो कांटे पाए जाते हैं और ये मुक्तजीवी जंतु हैं, ये भी त्रिकोरिक जंतु कहलाते हैं। इनका जो जल का सेवन है नाल के द्वारा होता है और कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल और कांटे इसमें पाए जाते हैं जो कि चलन के लिए सहायक होते हैं। और स्टारफिश है, समुद्री अर्चिन है, ये स्टारफिश, समुद्री अर्चिन, सी सी क्यूकम्बर यानी समुद्री खीरा भी इसको बोलते हैं, तो ये इसके मेंबर हैं। फिर आता है आपका Protochordata. These animal is bilaterally symmetrical tropic and have a coelom. In addition they show a new feature in body design, namely in notochord at least some stage during their lives. Notochord is a long rod of support structure called uh, string. There is uh, runs along to back of the animal, separating the nervous tissue from a gut. It provides a place of muscles attached for ease to movement and uh, protochordates or many have a proper notochords present in all stage in their lives in for entire a animals. Proto protochordates are marine animals. Balanoglossus or Herdmania and Amphiprioninae फिमोनेस्कस कि जो अब बेलेनोग्लोसस, हार्डमानिया, एम्फियोक्सिस, ये सब इस ग्रुप के अंदर पाए जाते हैं। इनका शरीर भी त्रिपार्श्विक समित होता है, त्रिकोणिक होता है और जैसे इसमें कुछ ऐसे लक्षण पाते हैं जैसे नोटोकॉर्ड में पाए जाते हैं और नोटोकॉर्ड छड़ की तरह एक लंबी संरचना रहती है और जो तंत्रिका ऊतक को आहार नाल से अलग करती है। इस तरीके से ये जो जंतु है वो इस तरीके से दिखाई देते हैं। तो अभी तक आपने इन जंतुओं के बारे में, ये अलग-अलग जो ग्रुप है उनके बारे में पढ़ा।